बेकरी में एंटर होते ही एक मस्त सी खुशबू आती है, कुछ चॉकलेटी या फिर फ्रेशली बेक कुकीज़ की। वैसे ही खुशबू आपके घर में भी आएगी अगर आप ये jowar atta cookies बनाएंगे। जी हाँ, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ jowar chocolate cookies की रेसिपी। तो चलिए आज की ये रेसिपी शुरू करते हैं। सबसे पहले एक बोल में डालेंगे पाउडर जैगरी यानी कि गुड़। इसमें ऐड करेंगे रूम टेम्परेचर वाला घी। ये घी बहुत ही हार्ड नहीं होना चाहिए और ना ही बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होना चाहिए। अभी एक विस्क या स्पून से हमें इसे अच्छे से मिक्स करना है जब तक ये क्रीमी नहीं हो जाता है। यहाँ थोड़ी सी मेहनत लगेगी, पर जब कुकीज़ बन जाएंगी तो आप ये सारी मेहनत भूल जाएंगे। इसमें आपको पाँच से छः मिनट का टाइम लगेगा। फिर हम इसमें ऐड करेंगे ज्वार का आटा। इसे छान लें और उसके बाद ही ऐड करें। डालेंगे कोको पाउडर, बेकिंग पाउडर और थोड़ा सा दूध। पहले मैंने यहाँ पे दो टेबलस्पून दूध डाला है और अब इसे हल्के हाथों से विस्क या स्पून से हमें मिक्स करना है। आपको एक क्रम्बली सा टेक्सचर मिल जाएगा। फिर हम इसमें डालेंगे चॉप किए हुए ड्राई फ्रूट्स। मैंने यहाँ पे बादाम, काजू और पिस्ता डाला है। अभी इसे मिक्स करते हुए इसका एक सॉफ्ट डो लगा लेंगे। धीरे धीरे दूध ऐड करना है जब तक ये एक साथ नहीं हो जाता है और इसका एक सॉफ्ट डो नहीं लग जाता है। टोटल मैंने यहाँ छः टेबलस्पून दूध का यूज़ किया है। तो हमारा ये डो बनकर तैयार है। अभी एक पोर्शन लेकर इसकी राउंड या स्क्वायर शेप में कुकी बना लेंगे। सारे इंग्रेडिएंट्स प्रॉपर मेजरमेंट्स के साथ डालेंगे तभी आपकी कुकीज़ अच्छी बनेंगी। ये इंग्रेडिएंट्स और मेजरमेंट्स की लिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगी। इसी तरह मैंने यहाँ पे सारी कुकीज़ बना ली हैं। इन्हें डिज़ाइन देने के लिए फोर्क से प्रेस कर देंगे। आप चाहें तो यहाँ पे स्पून या नाइफ से भी मार्क्स बना सकते हैं। फिर हम इसके ऊपर लगाएंगे चॉप्ड नट्स और अब कुकीज़ को बेक करने से पहले आठ से दस मिनट के लिए फ्रिज में रखकर सेट होने देंगे। इन कुकीज़ को हम माइक्रोवेव के कन्वेक्शन मोड पर बेक करेंगे, जिसके लिए ओवन को हम 150 डिग्रीज पर प्री हीट करेंगे। 10 मिनट बाद फ्रिज से कुकीज़ निकाल लें, बेकिंग ट्रे को घी लगाकर ग्रीस कर लें और कुकीज़ रख दें। ओवन प्री हीट हो गया है तो अब इसमें 25 मिनट्स का टाइम सेट करें और ये कुकीज़ बेक होने के लिए रख दें। तो लीजिए, jowar atta cookies बनकर तैयार हैं। ठंडा होने पर इन्हें एयर टाइट कंटेनर में स्टोर करके आप वन मंथ तक यूज़ कर सकते हैं। जल्दी ही बिना ओवन के साथ आटा कुकीज़ की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। So stay tuned and don't forget to subscribe.